अब क्या करना है, अगर चेन स्टेक अंदर तरफ टेढ़ा है गाइस, ठीक है, अंदर तरफ दबा हुआ है तो आपको बाहर तरफ करना है, और बाहर तरफ अगर दबा हुआ है तो इसे अंदर तरफ करना है। कैसे करना है गाइस, इस तरह से आपको हैमर करना है, ठीक है गाइस, हम आप लोग को दिखा देते हैं, ठीक है। यानी इस तरह से आपको दो हथौड़ी इधर मारना। सो गाइस, आप अपना साइकिल का चेन से परेशान है, बार बार साइकिल का चेन खुल जाता है, गियर से उतर जाता है, साइकिलिंग करते समय बार बार यानी प्रॉब्लम हो रहा है, साइकिल का चेन चढ़ाते हैं फिर खुल जाता है। तो आज अगर आप हमारे इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हैं तो आपका ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा और कभी भी आपका साइकिल का चेन नहीं उतरेगा। सो गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं दोनों साइकिल जो है गाइस उल्टा हुआ है, ठीक है गाइस, हम दोनों साइकिल को उलट लिए हैं। अगर आपका साइकिल का चेन बार बार उतरने का प्रॉब्लम आ रहा है गाइस, चाहे 20 इंच का साइकिल हो या फिर 22 इंच का साइकिल हो या फिर एमटीबी में कोई भी रेंजर साइकिल हो, छोटा से लेकर के बड़ा तक, अगर आप मैकेनिक नहीं हैं तो भी आप ये वीडियो को देखें, अगर आप मैकेनिक हैं तो भी आप ये वीडियो को देखें, क्योंकि गाइस ये वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीका से और हम क्लीनली स्टेप बाय स्टेप सारा चीज़ बताए हैं गाइस कि चेन उतरने का प्रॉब्लम किस वजह से आता है और उसे ठीक कैसे करना है, किस कारण से आता है। अगर आपका साइकिल का चेन टाइट करने के बाद फिर उतर रहा है या फिर लूज़ है, लूज़ होने के बाद तो उतरता ही है गाइस, अगर टाइट है, अगर आपका साइकिल का चेन उतर रहा है, अगर साइकिल में चेन अगर आप न्यू लगवाए हैं फिर भी चेन उतरने का प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा गाइस, इसका सेटिंग क्या आएगा, ये किस प्रोसेस के साथ में होगा सही, और ये चेन उतरने का प्रॉब्लम क्यों आता है, न्यू चेन हो, पुराना चेन हो, चेन टाइट हो नहीं हो, इस सिचुएशन में किस तरह से आप जानेंगे अपना साइकिल का चेन कि ये उतरने का प्रॉब्लम क्यों हो रहा है और इसे फिक्स कैसे करना है, ये ठीक कैसे किया जाता है और मैकेनिक कैसे ठीक करता है। आप लोग का कीमती समय ज़्यादा ना लेते हुए वीडियो को चलिए शुरू करते हैं और आप लोग को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। अगर आप ये वीडियो को पूरा कंप्लीट और बारीकी से अच्छे से देख लेते हैं बिना स्किप किए हुए, तो आप जान जाएंगे ये सब प्रॉब्लम क्यों होता है, बार बार चेन खुलने का प्रॉब्लम, चेन उतरने का प्रॉब्लम, चाहे गियर साइड से हो या फिर फ्रीव्हील साइड से हो, तो आपका ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा और कभी भी आपका साइकिल का चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और ये वीडियो हम लास्ट बना रहे हैं, इसके बाद मेरा चैनल पे चेन उतरने का प्रॉब्लम का वीडियो कभी नहीं आएगा। सबसे पहले गाइस जो चेन उतरने का प्रॉब्लम आता है वो आपका चेन लूज होने का कारण से उतरने का प्रॉब्लम आता है गाइस। तो जैसा कि ये साइकिल में आप देख पा रहे हैं गाइस, तो इसमें चेन जो है गाइस मिनिमम पे टाइट है, इसका चेन नहीं उतरता है गाइस। अगर आपका साइकिल का चेन लूज है गाइस और चेन उतर रहा है तो अपना साइकिल के चेन को टाइट करवा ले, चेन उतरने का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा गाइस। चाहे देसी 20 इंच का साइकिल हो, 22 इंच का साइकिल हो या फिर एमटीबी में कोई भी रेंज साइकिल हो, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा चेन टाइट करवा लेते हैं तो। चेन टाइट करवाने के बाद अगर आपका साइकिल का चेन फिर उतर रहा है गाइस, उतरने का प्रॉब्लम आ रहा है, चेन बार बार खुल जा रहा है, तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना गाइस और क्या चीज़ आपको देखना है। जैसा कि गाइस दोनों साइकिल आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, जैसा कि हम आप लोग को बताएं 20 इंच का साइकिल हो, 22 इंच का साइकिल हो या फिर एमटीबी में छोटा से लेकर के बड़ा तक कोई भी रेंजर साइकिल हो गाइस, सभी में सेम प्रोसेस होगा, ठीक है गाइस। तो इसका देखिए बीबी का एक्सल सेट हम आप लोग को दिखाते हैं, बॉटम ब्रैकेट दिखाते हैं गाइस। ये देखिए आपका 20 इंच साइकिल का बॉटम ब्रैकेट है, तो सेम सिस्टम गाइस आपको 22 इंच का साइकिल में भी रहेगा बॉटम ब्रैकेट का, ठीक है गाइस। तो बॉटम ब्रैकेट में आपको देखना है क्या गाइस, चाहे 20 इंच का साइकिल हो या फिर रेंजर साइकिल हो गाइस। तो बॉटम ब्रैकेट में आपको सबसे पहले देखना है क्या गाइस कि जैसा कि आप बॉटम ब्रैकेट देख पा रहे हैं गाइस, तो इसमें जो है गाइस हिलने का, प्ले होने का प्रॉब्लम आता है, ठीक है गाइस। बॉटम ब्रैकेट में अगर ज़्यादा हिलने का या फिर प्ले होने का प्रॉब्लम आ रहा है गाइस, तो ये आपका क्या होगा कि ये जो गियर आप देख रहे हैं, तो गियर जो है गाइस आपका अलाइन चलेगा, ठीक है गाइस, यानी गियर अभी स्टेट में घूमेगा गाइस। देखिए जैसा कि हम आपको दिखा दे रहे हैं, देखिए गियर एकदम स्टेट में घूम रहा है गाइस, ठीक है। जब ये बॉटम ब्रैकेट प्ले रहेगा या फिर लूज का प्रॉब्लम रहेगा गाइस, जो कि जिसे हम लोग ढक भी बोलते हैं, तो इस तरह का, का होगा गाइस। जब आप साइकिलिंग करेंगे और पैडलिंग करेंगे तो ये क्या होगा कि लेफ्ट तरफ दबेगा और राइट तरफ दबेगा, जिस जिस तरह से पैडलिंग का फोर्स लगेगा गाइस उस तरह से ये आपका दबेगा और ये गियर क्या होगा गाइस, अलाइन का प्रॉब्लम आएगा और ये गियर स्टेट में जैसा कि आप देख पा रहे हैं घूम रहा है, तो ये आपका स्टेट में नहीं घूमेगा, कभी आपका लेफ्ट भागेगा कभी राइट भागेगा, ठीक है गाइस, यानी बेंड चलेगा इस तरह से। तो इस सिचुएशन में भी गाइस जो है कि चेन उतरने का प्रॉब्लम आता है बॉटम ब्रैकेट से। बॉटम ब्रैकेट में ज़्यादा अगर हिलने का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है, बॉटम ब्रैकेट को टाइट करवा लेना है। अगर टाइट नहीं हो पा रहा है तो बॉटम ब्रैकेट आपको चेंज करवा करके न्यू लगवा लेना है। तो इस सिचुएशन में आपका ये चेन उतरने का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसके बावजूद भी अगर चेन उतरता है गाइस, ठीक है, इसके बावजूद भी अगर चेन उतरता है बॉटम ब्रैकेट कंप्लीट करा लेने के बाद भी, चाहे 20 इंच का साइकिल हो चाहे फिर रेंजर साइकिल हो, तो दोनों में ही सेम प्रोसेस होगा गाइस कि गियर आपका बेंड तो नहीं है, अलाइन तो नहीं है, ठीक है। गियर बेंड होने का मतलब गाइस जिस तरह से व्हील अलाइनमेंट होता है गाइस उस तरह से गियर अलाइनमेंट होता है, ठीक है, चाहे 20 इंच का साइकिल हो या फिर रेंजर साइकिल हो, दोनों में ही सेम प्रॉब्लम होता है गाइस। तो जैसा कि हम आपको इसको घुमा करके दिखा रहे हैं गाइस, तो इसका भी जो है अलाइन का प्रॉब्लम नहीं है गाइस गियर में, ठीक है, ये भी आपका स्टेट में घूम रहा है। तो यही सिस्टम होता है गाइस, जिस तरह से व्हील में अलाइन का प्रॉब्लम होता है उस तरह से गाइस आपको गियर में अलाइन का प्रॉब्लम रहेगा। तो इस सिचुएशन में भी गाइस जो है चेन उतरने का प्रॉब्लम आता है। गियर अलाइन का ऊपर में भी गाइस हम वीडियो बना चुके हैं, तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, वहां से आप जाकर के हमारे उस वीडियो को देख सकते हैं। गियर अगर अलाइन का प्रॉब्लम है तो उसे कैसे आप ठीक कर सकते हैं। अगर गियर अलाइन नहीं है फिर भी चेन उतरने का प्रॉब्लम आ रहा है तो इसमें एक और क्या प्रॉब्लम आ जाता है गाइस, जैसा कि गाइस 20 इंच साइकिल का आप चेन स्टेक देख पा रहे हैं गाइस, ठीक है, और रेंजर साइकिल का जैसा कि आप चेन स्टेक देख पा रहे हैं गाइस, तो इसमें क्या हो जाता है गाइस, जब साइकिल आप बाइक में चलाते हैं या फिर साइकिल कहीं पर ही खड़ा करके आप रखे हैं और साइकिल आपका गिर जाता है किसी भी कारण से, अगर ज़्यादा जोर से गिरता है गाइस, गिरने का ऊपर में डिपेंड करता है गाइस क्या कि अगर आपका साइकिल का चेन स्टेक अगर बेंड हो जाता है गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है, चेन स्टेक अगर बेंड हो जाता है जिसे हम लोग बैक स्टेक भी बोलते हैं, रेंजर साइकिल का दोनों सेम रहता है, इसलिए chain stake back stake Ranger cycle का एक ही होता है। लेकिन गाइस बीस इंच साइकिल का चेन स्टेक अलग हो गया, बैक स्टेक अलग हो गया।
क्योंकि गाइस चेन स्टेक अगर अलाइन का प्रॉब्लम आता है, ठीक है, 20 इंच का साइकिल में, तो चेन स्टेक के साथ साथ आपका बैक स्टेक भी सीधा हो जाएगा। लेकिन अगर बैक स्टेक खराब हो जाता है गाइस तो ये आप चेंज कर सकते हैं, 20 इंच का साइकिल हो या फिर 22 इंच का साइकिल हो। लेकिन गाइस रेंजर साइकिल में ऐसा नहीं है, रेंजर साइकिल में पूरा फिक्स रहता है गाइस, वेल्ड किया हुआ रहता है। इसके वजह से चेन स्टेक अगर अलाइन का प्रॉब्लम रहेगा गाइस तो चेन उतरने का प्रॉब्लम हद से ज़्यादा आएगा गाइस, ठीक है। चेन स्टेक अगर अलाइन का प्रॉब्लम रहेगा तो चलिए आप लोग को कुछ हम सबसे पहले चेन स्टेक में दिखाते हैं कि चेन स्टेक को आपको कैसे जानना है कि अलाइन का प्रॉब्लम है हमारा चेन स्टेक में, इसीलिए हमारा साइकिल का चेन उतर रहा है। उसके बाद हम आप लोग को बताएंगे चेन स्टेक को सीधा कैसे करना है, चेन स्टेक को स्टेट में कैसे रखना है ताकि साइकिल का चेन ना उतरे। आप लोग को अच्छे से बताएंगे स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो को पूरा बारीकी से देखेगा इस अभी। सो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से हम रिक्वेस्ट करेंगे, अगर साइकिल रिलेटेड में नॉलेजफुल वीडियो हमेशा देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे, लाइक करना शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो है तो शेयर जरूर करें। जैसा कि हम आप लोग को दिखाने का कोशिश कर रहे हैं गाइस, तो फ्रीव्हील से लेकर के गियर तक, ठीक है गाइस, फ्रीव्हील से लेकर के गियर तक आप चेन को देखेगा गाइस एकदम स्टेड में है और अलाइन का जरा सा प्रॉब्लम नहीं है गाइस, ठीक है। 20 इंच का साइकिल में आप लोग को दिखा रहे हैं तो सेम प्रोसेस गाइस आपका M T B ranger cycle में रहेगा, चाहे किसी भी कैटेगरी का कैसा भी रेंजर साइकिल हो गाइस, छोटा से लेकर के बड़ा तक, ठीक है गाइस। तो ये जैसा कि आप स्टेट में देख रहे हैं गाइस एकदम सीधा है, एक लेवल में है, यानी फ्रीव्हील का अलाइन और गियर का अलाइन दोनों का सेम है और चेन का अलाइन एकदम सेम है गाइस, यानी जरा सा प्रॉब्लम नहीं है गाइस। तो इस तरह से गाइस अगर रहता है तो चेन उतरने का प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगा इस साइकिल में, ठीक है गाइस। अगर जरा सा भी बेंड रहता है, चाहे फ्रीव्हील का अलाइन, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्रीव्हील का अलाइन, ठीक है गाइस, चाहे अंदर तरफ दबा हुआ हो या फिर बाहर तरफ दबा हुआ, तो इस सिचुएशन में आप जब इस तरह से आप देखेंगे गाइस, जैसा कि हम कैमरा एंगल को सेट किए हैं और आप लोग को दिखाने का कोशिश कर रहे हैं और बताने का अच्छे से गाइस, तो ये चीज़ को आप बारीकी से समझे गाइस, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं एकदम चेन स्टेड में है। अगर चेन स्टेक टेढ़ा रहेगा गाइस, ठीक है, चेन स्टेक अगर टेढ़ा रहेगा तो इस सिचुएशन में आपको चेन का जो अलाइन है गाइस वो आपका बेंड दिखेगा, ठीक है। बेंड देखने का मतलब गाइस जैसा कि आप मेरा हाथ देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, जैसा कि मेरा हाथ आप देख पा रहे हैं तो ये एकदम स्टेड में है गाइस, ठीक है, ये एकदम स्टेड में। अगर जरा सा अंदर की ओर दबा हुआ रहेगा तो इस तरह से आपको बेंड लगेगा चेन देखने में, ठीक है, माइनर लगेगा, वो आपको देख करके समझना पड़ेगा, चाहे अंदर तरफ हो या फिर बाहर तरफ हो, ठीक है गाइस। तो इस तरह से आपको दिखेगा। तो इस तरह से अगर आपका दिखता है तो आप समझ जाए कि आपका साइकिल का चेन स्टेक अलाइन का प्रॉब्लम है, बेंड है, तो इसे आपको सीधा करना है। अब चलिए हम आप लोग को कुछ और दिखाते हैं और समझाने का और बताने का कोशिश कर रहे हैं, जो कि आप लोग को अच्छे से समझना है। इसके बाद आपका साइकिल का चेन कभी भी नहीं उतरेगा। जैसा कि गाइस दोनों साइकिल आप देख रहे हैं, रेंजर साइकिल 20 इंची साइकिल, तो हम आपको 20 इंच साइकिल में सबसे पहले व्हील को घुमा करके दिखाते हैं और पैडलिंग करते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हम पैडलिंग कर रहे हैं और व्हील को घुमा रहे हैं, ठीक है गाइस। तो स्पीड में भी घुमा रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं।
तो देखिए इसमें ज़रा सा भी चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आया, ठीक है गाइस, ज़रा सा भी चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आया, यानी चेन नहीं उतर रहा है, ठीक है। इसका अलाइन का जो प्रॉब्लम है वो एकदम सही है, ठीक है। अब चलिए हम आप लोग को ये चीज़ क्यों दिखाएं और क्या चीज़ हम आप लोग को बताने का कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि गाइस हम आप लोग को बताएं गाइस कि इसका चेन स्टेक में प्रॉब्लम नहीं है गाइस, चेन स्टेक टेढ़ा नहीं है, ठीक है। चेन एकदम सही से वर्क कर रहा है, सही से घूम रहा, पैडलिंग भी कर रहे हैं, तो इसमें चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं। जैसा कि गाइस ये फिरविल आप देख रहे हैं, ठीक है, फिरविल है, ये आपका हब है, हब के साथ फिरविल लगा हुआ है, ठीक है। इस चीज़ का नाम है गाइस, इसे हब बोला जाता है, ठीक है। हब में फिरविल लगा हुआ गाइस, इस चीज़ का नाम फिरविल है। और ये चीज़ जो आप देख रहे हैं गाइस, इसे फ्रेम बोला जाता है, चेन स्टेक बोला जाता है, ठीक है। फ्रेम के साथ चेन स्टेक अटैच है तो इसे चेन स्टेक बोला जाता है। तो इसका दूरी जो है गाइस देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, इसका दूरी कितना है, इतना दूरी है। जैसा कि इसका डिस्टेंसिंग आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, तो इसका डिस्टेंसिंग आपको देखना है। सभी साइकिल में गाइस सेम प्रोसेस नहीं होता, सभी साइकिल में अलग अलग तरह का डिस्टेंसिंग होता है। तो हम आपको ये साइकिल का डिस्टेंसिंग दिखा रहे हैं गाइस। तो यानी मिनिमम पे आपको जो डिस्टेंसिंग होता है गाइस इतना पे होता है, ठीक है। और आपको हम रेंजर साइकिल का भी डिस्टेंसिंग दिखाते हैं फ्रीव्हील के साथ में चेचिस का, ठीक है गाइस। तो जैसा कि इसका डिस्टेंसिंग आप देख लिए बीस इंच साइकिल का, अब चलिए हम आपको रेंजर साइकिल का दिखाते हैं। जैसा कि गाइस रेंजर साइकिल देख रहे हैं तो इसका भी पैडलिंग करते हुए आप लोग को दिखाते हैं चेन उतरने का प्रॉब्लम आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देखिए गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम पैडलिंग कर रहे हैं और स्पीड में घुमा रहे हैं, ठीक है गाइस। देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो ये देखिए हमने जो एकदम स्पीड में पैडलिंग किए गाइस और चेन उतरने का प्रॉब्लम इसमें भी नहीं आया गाइस, ठीक है। आप जिस तरह से हम आपको 20 इंच का साइकिल में दिखाएं उस तरह से हम आपको रेंजर साइकिल में भी दिखाते हैं। जैसा कि गाइस रेंजर साइकिल में आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, तो ये हब हो गया, ये आपका फिरविल हो गया, ये आपका चेचिस हो गया, ठीक है। इसे फ्रेम भी बोला जाता है, चेचिस भी बोला जाता है, और जो है गाइस इसे चेन स्टेक भी बोला जाता है, ठीक है। मेन इसका जो नाम है गाइस चेन स्टेक ही है, क्योंकि चेन इसमें लगा हुआ रहता है और चेन मूविंग करता है। तो अब देखिए गाइस फ्रीव्हील का हम आपको डिस्टेंसिंग चेचिस के साथ में दिखाते हैं, चेन स्टेक के साथ में दिखाते हैं। तो इसका डिस्टेंसिंग देखिए गाइस कितना ज़्यादा एकदम माइनर है, ठीक है गाइस। देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इसका सेटिंग यही है गाइस, इसका भी जो है गाइस चेन नहीं उतर रहा है। तो यानी डिस्टेंसिंग जो है गाइस आपको 20 इंच का, जैसा कि हम आपको बताएं 20 इंच साइकिल का डिस्टेंसिंग, उसका डिस्टेंसिंग और इसका डिस्टेंसिंग, ठीक है गाइस, यही थोड़ा सा उन्नीस बीस का फर्क है गाइस। तो इतना डिस्टेंसिंग में ही जो है गाइस चेन को सेटिंग किया जाता है, ठीक है। चेचिस के साथ में चेन उतरने का जो प्रॉब्लम होता है गाइस वो आपका कभी नहीं आएगा। तो ये डिस्टेंसिंग आपको देख लेना है, ठीक है। अदर अदर साइकिल में बहुत तरह का आपको सिस्टम देखने को मिल जाएगा, लेकिन गाइस यही डिस्टेंसिंग रहता है, ठीक है। एमटीबी में जो भी रेंजर साइकिल हो, बाईस इंच का हो, बीस इंच का हो, या फिर एमटीबी में कोई भी रेंजर साइकिल हो। अदरवाइज गाइस अगर हीरो कंपनी का साइकिल है गाइस तो उसका डिस्टेंसिंग में थोड़ा सा फर्क आएगा, तो वो चीज़ आपको देखते हुए ये नहीं एकदम स्टेट में आपको चेन को देखना है, ठीक है। गियर के साथ में, फ्रीव्हील के साथ में और चेन के साथ में एकदम स्टेट में होना चाहिए, तभी चेन आपका सही से घूमेगा और अलाइन का प्रॉब्लम नहीं आएगा और चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं ये चेन स्टेक को सीधा कैसे करना है अगर टेढ़ा बता रहा है तो, क्योंकि गाइस ये जो टेढ़ा होता है गाइस अधिकतर साइकिल गिरने के बाद ही होता है, ज़्यादा करके आपको बच्चों की साइकिल में देखने को मिलेगा ये प्रॉब्लम, ठीक है। बड़ा साइकिल में बाई चांस ही होता है, बाय the way ही होता है, वरना नहीं होता है, ठीक है। किसी किसी साइकिल में आपको बड़ा साइकिल में देखने को मिलेगा, सीनियर हो जूनियर हो या फिर बीस इंच हो या फिर बाईस इंच हो, ठीक है। लेकिन बच्चों की साइकिल में ट्वेंटी इंच हो, सिक्सटीन इंच हो या फिर फोर्टीन इंच हो, ठीक है, यही सब में आपको ज़्यादा करके चेन स्टेक का प्रॉब्लम आता है, वरना नहीं आता है। तो किस तरह से इसे सीधा करना है गाइस, इस पर गाइस हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, जो कि हम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहां से जाकर के आप हमारे उस वीडियो को देख करके और ये चेन स्टेक कैसे सीधा किया जाता है गाइस आप अच्छे से जान सकते हैं। फिर भी गाइस अगर आप लोग सोच रहे हैं कि इस वीडियो में हम नहीं बताएं तो चलिए यही वीडियो में हम आप लोग को बताते हैं। तो सबसे पहले हम चक्का को खोल लेते हैं, फिर आप लोग को बताते हैं। जैसा कि गाइस देख रहे हैं साइकिल का जो व्हील है गाइस, साइकिल का जो चक्का है उसे हम खोल लिए हैं, ठीक है। अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं सीधा कैसे करना है। चक्का खोल लेने के बाद आपको क्या करना है गाइस, अगर टेढ़ा रहेगा तो इस तरह से जब आप चेन को पकड़ेंगे गाइस तो यही डिस्टेंसिंग में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, किधर भागा हुआ है, ठीक है गाइस। बाहर तरफ अगर बैक स्टेक भागा हुआ रहेगा गाइस, बाहर तरफ अगर चेन स्टेक बाहर तरफ अगर चेन स्टेक टेढ़ा रहेगा गाइस तो इसे आपको अंदर तरफ करना है, ठीक है गाइस, दोनों एक साथ में होगा, ठीक है। अगर अंदर तरफ दबा हुआ रहेगा तो इस तरह से आपको चेन जो है गाइस बेंड लगेगा देखने में, ठीक है गाइस। तो अंदर तरफ दबा हुआ रहेगा चेन स्टेक गाइस टेढ़ा रहेगा तो इसे आपको बाहर तरफ करना है, ठीक है, यानी मिला करके करना है आपको, जरा सा भी इधर उधर नहीं करना है, एकदम मिला करके करना है। और कैसे करना है गाइस चलिए बताते हैं। ये चीज़ देख लेने के बाद गाइस आपको हैमर लेना है, ठीक है। और हैमर को सबसे पहले आपको जो है चेचिस में इस तरह से आपको देखना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस। वो हैमर के ऊपर डिपेंड करता है गाइस, हैमर आपका कभी इस तरह से भी रहेगा या फिर इस तरह से भी रहेगा। तो हमारा देखिए हैमर जो एकदम चेचिस का अंदर में चला गया गाइस, तो इतना ही डिस्टेंसिंग में आपको रखना है सीधा करने के टाइम में, ठीक है गाइस। आप सीधा कैसे करना है चलिए आप लोग को बताते हैं। जैसा कि गाइस आपको हम हैमर का डिस्टेंसिंग बता दें गाइस। अब क्या करना है, अगर चेन स्टेक अंदर तरफ टेढ़ा है गाइस, ठीक है, अंदर तरफ दबा हुआ है तो आपको बाहर तरफ करना है, और बाहर तरफ अगर दबा हुआ है तो इसे अंदर तरफ करना है। कैसे करना है गाइस, इस तरह से आपको हैमर करना है, ठीक है गाइस, हम आप लोग को दिखा देते हैं, ठीक है। यानी इस तरह से आपको दो हथौड़ी इधर मारना है, ठीक है। अगर अंदर तरफ अगर आपका चेन स्टिक बेंड है तो आपको बाहर तरफ जो है गाइस दो हथौड़ी मारना है इस पर। इस पर आप जितना जोर लगा करके, ठीक है गाइस, जितना ताकत लगा करके आप इधर में हथौड़ी प्रेस करेंगे, उधर में भी आपको जो है गाइस सेम प्रोसेस करना है। दूसरा साइड में भी गाइस आपको सेम ताकत सेम प्रोसेस के साथ में हथौड़ी प्रेस करना है। चाहे इधर में अगर आप इधर में अगर आप एक हथौड़ी प्रेस करेंगे तो इधर में भी आपको एक ही हथौड़ी प्रेस करना है, ठीक है, दोनों को मिला करके गाइस। उसके बाद गाइस अगर अंदर तरफ दबा हुआ रहेगा तो बाहर तरफ का हम आपको बता दिए गाइस। और बाहर तरफ जब आपका चेन स्टिक बेंड रहेगा गाइस, दबा हुआ रहेगा, तो फिर आपको क्या करना है, अंदर तरफ करना है इस तरह से।
इस तरह से आपको अंदर तरफ करना है गाइस। हम हालांकि हथौड़ी जो है ज़्यादा जोर से प्रेस नहीं कर रहे हैं, हम आप लोग को समझाने के लिए और बताने के लिए ये प्रोसेस करके आप लोग को दिखा दिए और बता दिए गाइस। तो इस तरह से आपको करना है। इस तरह से चेक करने के बाद आपको क्या करना है, हैमर को इस तरह से लगाना, ठीक है गाइस। तो देखिए हल्का हल्का हथौड़ी हम प्रेस किए तो ये भाग गया गाइस। तो अब हमें इसे चेन स्टेक को मिलाना पड़ेगा, इसका अलाइन थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया। तो अलाइन को हम मिलाने के लिए क्या करेंगे गाइस, तो इस तरह से फिर से हम चेन को देखेंगे, ठीक है, क्या डिस्टेंसिंग में आ रहा है, किधर ज़्यादा भाग रहा है। तो ये हमारा जो है गाइस अंदर तरफ जो है चेन स्टेक का अलाइन बता रहा है, ठीक है गाइस, यानी बाहर तरफ ये चेन स्टेक भागा हुआ है, ठीक है। ये जो चेन स्टेक है ये बाहर तरफ भागा हुआ है, तो इसे हमें अंदर तरफ करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है देख लेना है। ये हम जो है अंदर तरफ कर दिए गाइस, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ को हम देख लेते हैं। हमारा देखिए गाइस एकदम प्रॉपरली ठीक हो गया गाइस। चेन स्टेक का जो यानी आप लोग को बताने के लिए और दिखाने के लिए हम जो प्रोसेस कर रहे थे गाइस, तो हमारा चेन स्टेक थोड़ा सा बेंड हो गया था, तो उसे हम सीधा कर लिए गाइस। अब हैमर डाल के देख लेते हैं, तो हैमर भी हमारा सही से आसानी से अंदर तरफ चला जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं गाइस। तो इस तरह से आपको करना गाइस, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और चेन कभी भी आपका साइकिल का नहीं उतरेगा गाइस, जिस प्रोसेस के साथ में हम आप लोग को बताएँ और दिखाएँ गाइस। तो चलिए अब हम साइकिल का चक्का को फिट कर लेते हैं अच्छे से, फिर आप लोग को आगे बताते हैं। सो गाइस साइकिल का चक्का हम कंप्लीट कर लिए गाइस, चक्का को फिटिंग कर लिए हैं। अगर आप लोग साइकिल का चक्का फिटिंग करने नहीं जानते, इस पर भी हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, जो कि नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप हमारे उस वीडियो को देख करके साइकिल का चक्का कैसे फिट किया जाता है आप आसानी से जान सकते हैं गाइस। और गाइस जिस प्रोसेस के साथ में हम आप लोग को बताएं और दिखाएं, उस प्रोसेस के साथ में आपको कर लेना, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा गाइस, और आसानी से आपका चेन उतरने का जो प्रॉब्लम है गाइस वो आपका सॉल्व हो जाएगा।